चैनल्स में आपका स्वागत है। इस चैनल पर हम आपको नवीनतम और रोचक विषयों पर वीडियोस प्रदान करेंगे। हमारे चैनल पर रोचक जानकारी, शिक्षा, मनोरंजन और अन्य विभिन्न विषयों पर वीडियो उपलब्ध हैं। आप हमें सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।
आज हम देखेंगे CSS object fit क्या होता है और इस्तेमाल कैसे किया जाता है।
CSS object fit property CSS object fit property का उपयोग यह निर्दिष्ट करने के लिए किया जाता है कि इन या वीडियो को उसके कंटेनर में फिट करने के लिए कैसे आकार बदला जाना चाहिए। यह संपत्ति विभिन्न तरीकों से कंटेनर को भरने के लिए सामग्री को बताती है, जैसे कि उस पहलू अनुपात को संरक्षित करें या जितना संभव हो उतना ऊपर बढ़े और अधिक जगह लें। पेरिस से निम्नलिखित छवि को देखें। यह छवि 400 पिक्सेल चौड़ी और 300 पिक्सेल ऊंची है।
हम देखते हैं कि छवि को 200 x 300 पिक्सल के कंटेनर में फिट करने के लिए कुचला जा रहा है। इसका मूल पहलू अनुपात नष्ट हो गया है। यहीं पर ऑब्जेक्ट फिट प्रॉपर्टी आती है। ऑब्जेक्ट फिट प्रॉपर्टी निम्नलिखित में से एक मान ले सकती है। भरें यह डिफ़ॉल्ट है। दिए गए आयाम को भरने के लिए छवि का आकार बदला गया है। यदि आवश्यक हो तो छवि को फिट करने के लिए बढ़ाया या कुचला जाएगा। सम्मिलित छवि अपना पहलू अनुपात बनाए रखती है, लेकिन दिए गए आयाम के भीतर फिट होने के लिए इसका आकार बदल दिया जाता है। कवर छवि अपना पहलू अनुपात बनाए रखती है और दिए गए आयाम को भरती है। छवि को फिट करने के लिए क्लिप किया जाएगा। कोई नहीं छवि का आकार बदला नहीं गया है। स्केल डाउन छवि को कोई नहीं या समाहित के सबसे छोटे संस्करण में छोटा किया जाता है।
ऑब्जेक्ट फिट का उपयोग करना, कवर, यदि हम ऑब्जेक्ट फिट कवर का उपयोग करते हैं, छवि अपना पहलू अनुपात बनाए रखती है और दिए गए आयाम को भरती है। छवि को फिट करने के लिए क्लिप किया जाएगा।
ऑब्जेक्ट फिट का उपयोग करना, शामिल करना, यदि हम ऑब्जेक्ट फिट इंक्लूड का उपयोग करते हैं, छवि अपना पहलू अनुपात बनाए रखती है, लेकिन दिए गए आयाम में फिट होने के लिए इसका आकार बदल दिया जाता है।
ऑब्जेक्ट फिट का उपयोग करना, भरें। यदि हम ऑब्जेक्ट फिट फिल का उपयोग करते हैं, दिए गए आयाम को भरने के लिए छवि का आकार बदला गया है।
यदि आवश्यक हो तो छवि को फिट करने के लिए बढ़ाया या कुचला जाएगा।
यदि हम ऑब्जेक्ट फिट नन का उपयोग करते हैं, छवि का आकार बदला नहीं गया है। ऑब्जेक्ट फिट का उपयोग करना कोई नहीं।
ऑब्जेक्ट फिट का उपयोग करना स्केल डाउन। यदि हम ऑब्जेक्ट फिट स्केल डाउन छवि को कुछ नहीं या शामिल के सबसे छोटे संस्करण में छोटा कर दिया गया है।
आज हम देखेंगे CSS object position क्या होता है और इस्तेमाल कैसे किया जाता है।
वस्तुस्थिति CSS object position property का उपयोग यह निर्दिष्ट करने के लिए किया जाता है कि इमेज या वीडियो को उसके कंटेनर के भीतर कैसे स्थित किया जाना चाहिए। पेरिस की निम्नलिखित छवि को देखें जो 400 x 300 पिक्सेल की है। इसके बाद हम ऑब्जेक्ट फिट कवर का उपयोग करते हैं पहलू अनुपात बनाए रखने और दिए गए आयाम को भरने के लिए। हालांकि छवि को फिट करने के लिए इस तरह क्लिप किया जाएगा।
वस्तुस्थिति संपत्ति का उपयोग करना। मान लीजिए कि छवि का जो हिस्सा दिखाया गया है वह उस तरह स्थित नहीं है जैसा हम चाहते हैं। छवि को स्थान देने के लिए हम ऑब्जेक्ट स्थिति गुण का उपयोग करेंगे। यहाँ हम छवि को स्थिति देने के लिए ऑब्जेक्ट पोजीशन प्रॉपर्टी का उपयोग करेंगे ताकि बड़ी पुरानी इमारत केंद्र में हो।